नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे channel knowledge guru में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको facebook से रिलेटेड आठ ट्रिक्स बताने वाला हूं। हो सकता है कि इन आठ ट्रिक्स में से आप कुछ ट्रिक्स जानते हों और यह भी हो सकता है कि आप कोई भी ट्रिक न जानते हों, इसलिए हमारे वीडियो को लास्ट तक, अंत तक पूरा देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करेंगे हम पहले ट्रिक की, जिसके अंतर्गत मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने facebook के फ्रेंड लिस्ट को छुपा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने सेटिंग्स में जाना होगा। यहाँ पे देखिए तीन पहले लाइनें थे, उस पर क्लिक करके मैं नीचे आ रहा हूँ। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको अकाउंट सेटिंग, इस पर आप क्लिक कीजिएगा दोस्तों। अकाउंट सेटिंग पे क्लिक करते ही यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको प्राइवेसी का, यहाँ पे हमको क्लिक करना होगा। प्राइवेसी पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का आपको दिखे, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों, who can see your friend list. यहाँ पे देख लीजिए ये ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक तीन ऑप्शन दिखेंगे, जहाँ पे पब्लिक, फ्रेंड्स, ओनली मी तीन ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पे अगर आप पब्लिक पे टिक किए होंगे तो आपके फ्रेंड लिस्ट को कोई भी देख सकता है। अगर फ्रेंड्स पे क्लिक किया आपने तो आपके फ्रेंड्स आपकी फ्रेंड लिस्ट देख सकते हैं। पर अगर आप यहाँ पे ओनली मी, अगर इस पर आप क्लिक कर देते हैं सबसे नीचे के ऑप्शन पे, तो आपकी फ्रेंड लिस्ट को कोई नहीं देख सकता, केवल आपके अलावा। जी हाँ दोस्तों, आ, केवल आप अपनी फ्रेंड लिस्ट को देख सकते हैं और कोई भी आपकी फ्रेंड लिस्ट को नहीं देख सकता। चलिए बात करेंगे दूसरे ट्रिक की। दोस्तों हमारा दूसरा ट्रिक यह है कि facebook पेज पर ऑटोमेटिक इस तरीके से चलने वाले वीडियोज़ को कैसे बंद करें, क्योंकि कभी-कभी गंदे वीडियोज़ भी चल जाते हैं और इससे डाटा भी ज़्यादा खर्च होता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं किस तरीके से आप इससे बच सकते हैं। तो दोस्तों इसको करने के लिए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आइकन के बगल में तीन पैरेलल लाइनों पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको देखना होगा एक ऑप्शन आ रहा होगा ऐप सेटिंग का। देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है ऐप सेटिंग का, इस पे हमको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ऑटो प्ले, यहाँ पे हमको क्लिक करना है। ऑटो प्ले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तीन ऑप्शन दिखेंगे, on mobile data and wifi connections, on wifi connections only, never auto play videos. अगर आपको चाहते हैं कि ये वीडियोस ऑटोमेटिकली नहीं चले, आप क्लिक करें तभी चले, तो यहाँ पे आपको नेवर ऑटो प्ले वीडियोस पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप बैक आ जाइएगा। ये इस तरीके से सेव हो चुका है इस ऑप्शन पे, तो आपका वीडियो ऑटोमेटिक नहीं चलेगा। जब तक आप क्लिक नहीं करेंगे कोई भी वीडियोस वहाँ पे ओपन नहीं होगा। चलिए बात करेंगे तीसरे ट्रिक की।
तीसरे ट्रिक की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने प्रोफाइल पर कोई जिफ लगा सकते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जिफ जो है कि सात सेकंड से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो इसको लगाने के लिए सबसे पहले आप अपने प्रोफाइल फ़ोटो पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से चार ऑप्शन खुल करके चले आएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन देगा अपलोड वीडियो और फ़ोटो, तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ से कोई भी वीडियो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए मैं अपलोड कर देता हूँ, थोड़ी देर में ये अपलोड हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रोफाइल पे कोई वीडियो छोटा सा सात सेकंड का, सात सेकंड या सात सेकंड से कम का वीडियो लगा सकते हैं। चलिए बात करते हैं चौथे ट्रिक की। दोस्तों चौथा ट्रिक हमारा यह है कि अपने मुताबिक पोस्ट या न्यूज़ फीड कैसे पा सकते हैं, वो भी सबसे पहले। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको तीन पैरेलल लाइनों पे क्लिक करना होगा और नीचे आना होगा। एक ऑप्शन दिख रहा होगा न्यूज़ फीड परफॉर्मेंस, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा priorities who to see first, इस पर आप क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके जितने भी ग्रुप होंगे, जिससे जिन ग्रुप से आप जुड़े होंगे या फिर जितने भी फ्रेंड्स होंगे, यहाँ पे उनके नाम और उनके प्रोफाइल पिक्चर्स चली आएगी। जिनको आप चाहते हैं कि सबसे पहले उनके news या फिर जिनके उनके पोस्ट सबसे पहले दिखे उन पे आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे सब हिंदी डॉट कॉम पे क्लिक कर देता हूँ तो इसके भी जितने भी पोस्ट होंगे वो मुझे सबसे पहले दिख जाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने मुताबिक से पोस्ट या न्यूज़ फीड पा सकते हैं सबसे पहले। दोस्तों पांचवी ट्रिक हमारी यह है कि facebook पेज पे कोई वीडियो अगर अपलोड किया गया है वो हमको बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है तो उसको हम कैसे सेव रख सकते हैं। देखिए हमारे सामने एक वीडियो है जो कि अपलोड किया गया है, ये हमको पसंद है, इसको मैं सेव करके आपको दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पे जिन्होंने शेयर किया है वहीं पे आपको एक डाउन एरो दिख रहा होगा, यहाँ पे आप क्लिक करिएगा। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, save video, hide ad, why am I seeing this, मतलब सेव वीडियो का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सेव वीडियो पे क्लिक कर देना होगा, तभी ये वीडियो सेव हो जाएगा। मैं आपको चलिए बता देता हूँ कि कहाँ पे आप इस वीडियो को देख पाएंगे। तो यहाँ पे जहाँ पे लिख करके आ रहा है tap here save your saved things, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा दोस्तों सेव वीडियोस का। देखिए अभी नीचे में एक ऑप्शन होगा, यह देख लीजिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सेव्ड का, ये देखिए इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमने क्लिक किया तो यहाँ पे हमारे सामने ये वीडियो चलाया है, यहाँ पे ये वीडियो सेव है। तो इस तरीके से आप किसी भी वीडियो को सेव कर सकते हैं दोस्तों। चलिए बात करेंगे छठवें ट्रिक की। दोस्तों हमारी छठवीं ट्रिक यह है कि बिना किसी को अनफ्रेंड किए उसको किस तरीके से अनफॉलो कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिना अनफ्रेंड किए किसी को भी अनफॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आपको जिस किसी को भी अनफॉलो करना है उसके प्रोफाइल पिक्चर्स को इस तरीके से ओपन कर लेना होगा। वहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा फॉलोइंग का, इस पर आपको टिप करना होगा। जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिखेंगे। पहला ऑप्शन होगा अनफॉलो का, दूसरा डिफ़ॉल्ट, तीसरा होगा सी फर्स्ट। अगर आप चाहते हैं इनको अनफॉलो करना चाहते हैं तो आप अनफॉलो पे क्लिक कर दीजिएगा और बैक आ चले आइए, बैक चले आइएगा, यहाँ पे ये अनफॉलो हो जाएंगे और इनके पोस्ट एक तरीके से आपको नहीं दिखेंगे। तो इस तरीके से आप बिना अनफ्रेंड किए किसी को भी अनफॉलो कर सकते हैं। चलिए बात करेंगे सातवीं ट्रिक की। दोस्तों सातवीं ट्रिक हमारी यह है कि किस तरीके से हम अपनी पोस्ट को कुछ चुनिंदा लोगों को ही दिखा सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ पे देखिए कुछ अगर आप पोस्ट लिखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए गुड मॉर्निंग अगर आप यहाँ पे लिखते हैं और उसके बाद शेयर करते हैं और आप चाहते हैं कि कुछ लोगों के पास ही यह पोस्ट जाए, तो यहाँ पे देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा टू करके फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स, इस पर आपको टैप करना होगा। यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड फ्रेंड्स और मोर का भी ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे मोर पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा फ्रेंड्स एक्सेप्ट। तो यहाँ पे अगर क्लिक कर देते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपके फ्रेंड की लिस्ट चली आएगी, जिनमें से आप जिसको भी सेलेक्ट करना चाहते हैं उन पे ऐसे टैप कर दीजिएगा, वो यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। दोस्तों बैक आने पे एक ऑप्शन आपको और दिखेगा यहाँ पे ओनली मी। अगर आप चाहते हैं कि जो आप पोस्ट शेयर कर रहे हैं वो केवल आपको दिखे, आपके अलावा किसी और को ना दिखे, तो यहाँ पे आप ओनली मी का भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अंतिम और आठवें ट्रिक की। दोस्तों हमारी आखिरी ट्रिक यह है कि किस तरीके से हम किसी भी फ्रेंड को ब्लॉक या रिपोर्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जो हमसे जुड़ जाते हैं जिनको हम नहीं जानते और वो हमको भी नहीं जानते, पर कभी मिस्टेक से कुछ लोग हमसे जुड़ जाते हैं और बाद में वो कुछ ऐसा करते हैं जिससे हमको प्रॉब्लम होती है, तो हम उनको किस तरीके से ब्लॉक कर सकते हैं ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों जिस किसी को भी आपको ब्लॉक करना है इस तरीके से उसके प्रोफाइल को ओपन करिएगा और यहाँ पे तीन डॉट आपको दिख रहे होंगे, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है रिपोर्ट, एक ऑप्शन आ रहा है ब्लॉक का, दोनों में से जो भी आपको करना है आप ब्लॉक कर सकते हैं। अगर आपको रिपोर्ट करना है तो रिपोर्ट पे क्लिक करके रिपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अगर ब्लॉक पे क्लिक करता हूँ तो ये ब्लॉक हो जाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने आज आपको आठ ट्रिक बता दिए हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो अगर बहुत अच्छा लगा तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको बता दूं कि नीचे रेड कलर में लिखे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक का बटन ज़रूर से क्लिक कीजिएगा ताकि मैं आगे भी आपके लिए वीडियो बनाते रहूँ। थैंक यू वेरी मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।